कुकर में उबलने से पहले पढ़ लेती थी। लक्की लाडो रात के बारह बज रहे थे। उसका फ़ोन आया, हेलो। किसी ने फुसफुसाहट भरे लफ्ज़ों में कहा। हाँ बोलो, उसने भी हेलो से कहा। सब तैयारी हो गई क्या? सुबह चार बजे की बस में है। मैंने अपने कपड़ों का बैग तो पैक कर लिया है, पैसे और गहने लेने हैं। अपने सब डॉक्यूमेंट भी ले लेना, हो सकता है कि दोनों को नौकरी करनी पड़े। नया घर संसार जो बसाना है। ओके, मैं सब कुछ लेकर तुम्हें कॉल करती हूँ। उसने सबसे पहले माँ की अलमारी खोली और उसने गहनों का डिब्बा निकाला। अपने लिए बनवाया गया मंगलसूत्र बैग में डाला, अंगूठे और झुमके पहन के लिए। चूड़ियों का डिब्बा उठाकर बैग में डाल रही थी कि माँ की तस्वीर नीचे गिर पड़ी। उसे याद आया माँ की बरसों की इच्छा थी सोने का चूड़ा पहनने की, मगर जब पापा का एरियर मिला तो जो चूड़ा बनवाया गया वो माँ ने यह कहकर उसके लिए संभाल कर रख दिया कि जब बिट्टू इंजीनियरिंग करके नौकरी लग जाएगा खूब सारे बनवा लूँगी। अब तो तेरी शादी के लिए रख लेती हूँ, मेरी लाडो कितनी सुंदर लगेगी। उसने तस्वीर वापस अलमारी में रखी और चूड़ा बैग में रख लिया। अब बारी थी नकदी की। घर में पिछहत्तर हज़ार रुपये पड़े थे। पापा कल ही बैंक से एजुकेशन लोन लेकर आए थे। बिट्टू का आईआईटी का दूसरा साल चल रहा था। घर के रुपये पैसे का हिसाब और चाबी उसी के पास रहा करती थी। पापा हमेशा कहते हैं, जब ये पैदा हुई उससे पहले मैं स्टेशन पर कुली का काम करता था। जैसे ही ये पैदा हुई मेरी सरकारी नौकरी लग गई। यही मेरे भाग्य की देवी है, मेरी लाडो बेटी। उसने अपने सभी डॉक्यूमेंट्स बैग में रख लिए। अब उसे चेक करना था कि घर में जाग तो नहीं है, सब सो तो रहे हैं ना। सबसे पहले उसने अपनी बिट्टू के कमरे के दरवाजे से अंदर से झांका। बिट्टू अभी तक पढ़ रहा था। उसकी खाने की थाली वैसे ही ढकी पड़ी थी जैसे वह रख कर आई थी। अगले कमरे में झांका, माँ गहरी नींद सोई हुई थी। दवा लेकर माँ हमेशा कहती है, इस दवा में कोई गड़बड़ है जो नींद बहुत आती है। ये मुई शुगर भी बुरी बीमारी है, लग लगकर ख़त्म नहीं होती। दरवाजे की झिर्री से पापा दिखाई दे रहे थे। वो अपनी वर्किंग टेबल पर बैठे व्यापारियों का बही खाता तैयार कर रहे थे। अभी कुछ दिन पहले ही उन्होंने नया काम ढूंढा था। पापा कहते हैं, कॉमर्स पढ़ा हूँ, बही खाते भूलने लगा था, चलो इसे भूलूंगा भी नहीं और एक्स्ट्रा इनकम भी हो जाएगी। सब अपने काम में व्यस्त थे। वो अपने कमरे में आई और उसे फ़ोन लगाया, सब रास्ते साफ हैं, सब अपने कमरे में लगे हैं, मैं चुपचाप घर से बाहर निकलूंगी, उससे पहले फ़ोन करके बता दूंगी। अच्छा तुमने गहने और पैसे ले लिए ना? हाँ ले लिए। तुम बार बार गहने और पैसों का क्यों पूछ रहे हो? मैंने कहा ना ले लिए। अरे बाबू वो इसलिए कि नया घर संसार बसाना है, नई जगह ज़्यादा ही काम थोड़े मिल जाएगा, तो हमें घर के रूटीन कामों के लिए पैसा तो चाहिए ना।
मेरा मोबाइल भी बहुत पुराना है, मुझे नया मोबाइल भी लेना है और फिर मैं कोई ना कोई नौकरी पकड़ ही लूँगा, जिससे हम आराम से ज़िंदगी गुजारेंगे। सुनो, एक बात पूछूँ क्या? तुम में इतनी हिम्मत नहीं कि मुझे कमा कर अपने पैसे से रख सको, खाना खिला सको? ऐसी बात नहीं है बाबू, तुम बिन रहा नहीं जाता और हम जाते ही मंदिर में शादी कर लेंगे और काम मिलेगा तो आराम से जिएंगे ना। सुनो, तुम एक काम करो, अभी भागने का प्लान कैंसिल करते हैं। पहले तुम काम करो और इतना पैसा कमा कर इकट्ठा कर लो कि दो महीने तक काम भी ना मिले तो हम भूखे मरने की नौबत ना आए। जैसे ही तुम पैसा इकट्ठा कर लोगे हम भाग चलेंगे। जब तक इंतज़ार करो, दो महीने तक न कर पाए तो मुझे भूल जाना। अरे बेबी, बात तो सुनो मेरी बात। लड़की ने फ़ोन काट दिया। वो अपने पिता के कमरे में झाँक कर आई। वो अभी भी बही खाता तैयार कर रहे थे। उसने दरवाज़ा खटखटाया। क्या बात है लाडो, सोई नहीं तुम? पापा एक बात कहनी है। कहो लाडो। पापा, जब तक बिट्टू की पढ़ाई पूरी नहीं हो जाती मैं नौकरी करना चाहती हूँ। मेरी पढ़ाई पूरी हो चुकी है, घर में बेकार बैठने से क्या फ़ायदा, घर में दो रुपये जुड़ेंगे। उसकी बात सुनकर पापा ने लाडो के सर पर स्नेह से हाथ फिरा दिया। पापा और बेटी दोनों की आंखों में भर आई, दोनों की आंखें नम हो गई। तो दोस्तों, ये छोटी सी कहानी, ये जो स्टोरी मैंने आपको सुनाई है, इससे एक बात सीख सकते हैं कि हमारे माँ बाप हमें अपनी मेहनत करके, दिन रात मेहनत करके अपने खून पसीने की कमाई से हमें पढ़ाते हैं और फिर हम जैसे जैसे बड़े होते हैं तो हम क्या करते हैं कि हम ये झूठे प्यार मोहब्बत में पड़कर अपने माँ बाप की, अपने परिवार की बरसों की मोहब्बत को भूल जाते हैं, उनके बरसों की दी हुई कुर्बानी को भूल जाते हैं। हम भूल जाते हैं कि हमारे बाप माँ बाप ने हमें कैसे तैसे करके पढ़ाया, इस लायक बनाया कि हम ज़िंदगी में आगे बढ़ सके, कुछ कर सके। तो दोस्तों, हमें चाहिए कि हमें कभी भी अपने माँ बाप के घर को नहीं छोड़ना चाहिए। इस झूठे प्यार मोहब्बत की खातिर हमें बरसों की माँ बाप की मोहब्बत, उनके बलिदान को नहीं भूलना चाहिए। तो उम्मीद करता हूँ कि आप इस कहानी से ज़रूर आपको कुछ सीख मिलेगी। अगर आप इस कहानी से कुछ सीखे हो, आपको कुछ अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके जाए, शेयर करके जाए, क्योंकि हो सकता है कि ये बातें किसी के दिल में बैठ जाए और किसी का घर बर्बाद होने से बच जाए। तो दोस्तों, ऐसे ही वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाए। तो thank you so much for watching this video.